आज हम बनाने वाले हैं एकदम मार्केट जैसी बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी कुरकुरी आलू भुजिया नमकीन, जिसे हम दो तरीके से बनाएंगे। जिन लोगों के पास मशीन है वो मशीन से बनाएंगे और जिनके पास मशीन नहीं है उन्हें कैसे बनाना है वो भी मैं बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने ढाई कप लिया है बेसन।
आप मोटा या बारीक कोई भी बेसन ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है।
इसके साथ ही आपको लेने हैं आलू, क्योंकि हम ये आलू भुजिया नमकीन बना रहे हैं तो हमें आलू चाहिए। तो मैंने यहाँ पर पांच बड़े साइज़ के आलू को उबाल कर छील कर पूरी तरह पहले ठंडा किया, उसके बाद मैंने इन्हें घिस के लिया है। आलू को आप घिस कर ही इसमें डालेंगे, आलू को मैश करके नहीं डालना है। एक चम्मच इसमें डाल दिया है नमक, साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच काला नमक। दोनों नमक आपको इसमें डालने हैं। आधा चम्मच डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। अब इसमें जा रहा है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भर के डाला है ये। ये तीखा कम होता है और इससे कलर अच्छा आता है। आधा चम्मच इसमें डाल देंगे हम सौंठ पाउडर और इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, ये अच्छे कलर के लिए डालेंगे।
इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, साथ ही आपको इसमें डालना है एक चम्मच गरम मसाला,
आधा चम्मच इसमें जा रहा है या आमचूर पाउडर। इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच हींग। हींग ज़रूर डालिएगा, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच भर के चाट मसाला। इससे जो नमकीन है ना उसमें बहुत ही अच्छा चटपटा सा फ्लेवर आएगा। अब यहाँ मैंने आधा कप लिया है ऑयल, ये ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने से ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगी, कुरकुरी बनेगी। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है, आपको सारे मसाले, आलू, ऑयल वगैरह मिक्स कर लेना है। अभी आप इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, जो आलू है उसी से इसे लगाकर तैयार करेंगे। फिर ज़रूरत होगी तो बस थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे, इसमें ज़्यादा पानी की हमें ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी क्योंकि आलू से ही ये डो लग जाता है। तो बस मैंने देखिए थोड़ा सा ही पानी डाला है और बस इसका एक सॉफ्ट डो लगाकर आपको तैयार कर लेना है।
सॉफ्ट डो लगाने से जो नमकीन है वो बहुत ही आसानी से बनेगी और इसमें क्रिस्प भी अच्छा आएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने इसे कितना सॉफ्ट लगाकर तैयार किया है। अब आपको क्या करना है वो मैं बताती हूँ। आप अपने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर हाथों को चिकना कर लें और इस डो में से थोड़ा सा डो लेंगे। इस तरह जब आप ऑयल लगा लेंगे ना तो ये डो जो है वो हाथों में बिल्कुल नहीं चिपकेगा। और इस तरीके से इसे आप रोल तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए ये मैंने सेब बनाने वाली मशीन ली है। चिंता की बात नहीं है, जिनके पास ये सेब वाली मशीन नहीं है उन्हें बिना मशीन के कैसे ये नमकीन तैयार करनी है वो भी मैं आपको बताऊंगी अभी। तो इस मशीन को मैंने सेट कर लिया है और इसमें ऑयल लगाकर हम इसे ऐसे चिकना कर लेंगे। इससे क्या होगा, जब आप ये नमकीन बनाएंगे तो स्मूथली इससे निकलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसे चिकना करने के बाद जो डो तैयार किया है वो हम इसके अंदर फिल कर देंगे। इसे भर लेंगे ऊपर तक। तो यहाँ पर और डो डाल दिया है इसके अंदर, तो यहाँ मैंने इसे फिल कर लिया है और बस अब हम इसे पैक कर देंगे। ऊपर का जो हिस्सा है इसका वो भी इसके अंदर सेट कर देंगे।
अब यहाँ मैं इसे इसके ऊपर लगा दूँगी। ये जो मशीन है ना बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं आती है और इजीली मार्केट में मिल जाती है। इससे जो आलू भुजिया है बहुत ईजीली बन जाती है। तो यहाँ पर हम अब आलू भुजिया तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने ऑयल पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल अच्छा तेज़ गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर तेज़ गर्म ऑयल में इस तरीके से मशीन को घुमाते हुए ये आलू भुजिया आपको बनानी है। अभी ये देखिए इसके ऊपर काफ़ी सारे बबल्स आ रहे हैं। जब ये बबल्स कम हो जाएंगे तब हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी इसे हम सिकने देंगे। तो इसे फ्राई होने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये जो आलू भुजिया है फ्राई हो जाती है। देखिए कलर अच्छा आ चुका है, दोनों तरफ से अच्छी तरीके से इसे हमने सेक लिया है। तो बस इसे हम ऑयल से निकाल लेते हैं। अब इसी तरीके से आपको ये आलू भुजिया तैयार करनी है। अब जिनके पास मशीन नहीं है उन्हें कैसे आलू भुजिया बनानी है वो बताती हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके की झड़ तो हम सभी के घर में होती है। इसे ऑयल लगाकर दोनों तरफ से पहले आप चिकना कर लेंगे और जो डो हमने बनाया है उसे इसके ऊपर रखेंगे और ऐसे हाथों को आगे की तरफ चलाते हुए इस डो को ऐसे हम करेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया आसानी से ये सेव निकलेंगे। ये देखिए बन रहे हैं ना बहुत ही आसानी से। बस ध्यान रखिएगा डो सॉफ्ट होना चाहिए और बहुत ही बढ़िया तरीके से ऐसे भी आप आलू भुजिया बना सकते हैं। और बस इसे मीडियम फ्लेम पर तेज़ गरम ऑयल में फ्राई कर लेंगे। लगातार चलाते हुए इसे फ्राई कर लीजिए। तो है ना बहुत ही आसान। तो जिनके पास मशीन है वो मशीन से बनाइए, जिनके पास मशीन नहीं है वो इस तरीके से इस भुजिया को एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पर ये फ्राई हो चुके हैं, कलर अच्छा आ चुका है, इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए बिना मशीन के हमने कितने बढ़िया namkeen aloo bhujia बनाकर तैयार कर ली। तो बस इसे ऑयल से निकाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए ये तो हमारे आलू भुजिया है जो कि हमने बनाई है मशीन से। और अब मैं आपको वो सेव दिखाती हूँ जो हमने बनाए हैं छड़ से। ये देखिए, तो आपको जैसे अच्छा लगे वैसे इसे बनाकर तैयार करें। तो अब आपको क्या करना है, ये जो आलू भुजिया सेव है ना, इन्हें ऐसे तोड़ लेना है। तो यहाँ पर मैंने सारे namkeen सेव को इसी तरीके से बारीक कर लेना है। अब इस आलू भुजिया को आप किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके आराम से दो महीने तक रख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस जरूर करें।